तो ऐसे हम पर यह रहा दूसों मेरे पास Realme Narzo 50A Prime स्मार्टफोन आपको मैं इसी स्मार्टफोन के टॉप 60 प्लस टिप्स और ट्रिक्स हिडिन फिचर्स बताऊंगा कमाल के ट्रिक्स बताऊंगा दूसों आप इस वीडियो को एंड तक देखकर बहुती इंट्रेस्टिंग और सम कमाल धमाल तरीके से अपने स्मार्टफोन को यूज़ कर सकते हैं वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लाइक कर देना और आप चैनल पर नहें तो सब्सक्राइब करके बेल आइकुन पर प्रेस करके रख लेना सबसे पहले फीचर की बात करने के लिए दूसरों आप इस फोन में इसकुन शॉट लेना जाते हैं तो उपर नोटिफिकेशन प्यानल में आकर इसकुन शॉट की उपर क्लिक करेंगे तो इसकुन शॉट लजाता है इसके अलावा आपको ये शॉट लेना तो मिनो बटन पर क्लिक करके यहां पर इसकुन शॉट दिखता होगा आपको इस पर क्लिक करेंगे तो भी शॉट लजाता है हाम पर आप दूसराü एप्केशन भी यूज़ कर सकते हैं कुछ इस तरह से दो-दो एप्केशन इसको नहीं चूटेंगे चला जाता है अब मालो आप दो applications की बिज में काम कर रहे हैं एक application यह है दूसरा application यह है तो आपको उस पहले वाले application में जाने के लिए इस menu button पर double click करना होगा वापस से double click करके इस application में आप आ सकते हैं अगले feature की बात करने के लिए आपके हम पर आना है अब इसके बाद आपके हम पर दिक्ताओं का display आपको इस display setting में आना है यहां पर है dark theme आप इसको on करेंगे तो पूरा फुन black black सा हो जाएगा कुछ इस तरह से तो आपके आँखों को effect ने पड़ेगा screen का और battery भी कम consume होती है आप इसको anytime ज़रूर on करके use करना मैं थोड़ी दिर के लिए इसको off करता हूं वीडियो recording करने के लिए इसके बाद यहां पर है night light मतलब यहां से आप इसको on करेंगे तो display का color कुछ इस तरह से हो जाता है और आप इसकी capacity को कम कर सकते हैं ज्यादा करना चाहिए ज्यादा कर सकते हैं आप browsing कर रहें या आप कुछ भी पढ़ रहें steady को अगर रहें तो इसको on करेंगे तो आपके आँखों को effect ने पड़ेगा screen का आपके आँख safe रहेंगे ब्याक आने के बाद आपके हम पर दिखता होगा इसी setting में colors and contrast आपको इस setting में आना है आप vivid रख सकते हैं gentle रख सकते हैं अपने screen का color जो आपको अच्छा लिगा रख लेना उसके बाद यहाँ पर है warm है cool है और standard है और अपने इस आप सीपी आप इसको customize कर सकते हैं ब्याक आ और अच्छी दिखेगी वीडियो और photos की ब्याक आने के बाद और आपके हम पर दिखता है इसी display setting में आने के बाद नीचा आने के बाद add up to brightness आप इसको भी on कर सकते हैं इसको on करेंगे तो आप जैसे धूब में जाते हैं तो automatic brightness ज्यादा होता है और अंदेर रह में जाते है तो automatic brightness कमनता है ब्याक आने के बाद और यहां पर है wallpapers मतलब आप हम पर live wallpapers यहां पर इसको भी रख लेना इसके अलावा आप हम पर करेंगे wallpapers इस पर click करेंगे तो आप यहां पर wallpapers मिलते हैं आप जो अच्छा लेगे इसको आप हम पर रख लेना यह होगा उसके बाद आप के हम पर मिलता है दोसों आप photos पर click करके आ सकते हैं gallery में अपने gallery का photos select करके यहां से आप रख सकते हैं ब्याक आने के बाद display sitting में आने के बाद नीचे आने के बाद आप के हम पर दिखता है screen time out आप हम पर maximum 30 minutes तक कर सकते हैं आपने एक minute कर लिया तो आप phone को इस सारह से यूजर नहीं कर रहें तो एक minute के बाद में display automatic off हो जाता है उसके बाद यहां पर रहें दूसों और auto rotate screen इसको on करेंगे तो आप जैसे phone को rotate करते है screen उसी तरह आपका rotate हो जाता है इसके बाद यहां पर है font size अगर आपके आँक कम बज़र हैं आपको ठीक तो नहीं दिखता है कि जो आपको display screen यह बड़ा हो जागा यह देख लीजे इस तरह से आप इसको भी बड़ा कर सकते हैं बैक आने के बाद और यहां पर एकदम लाश्ट में दिखता होगा आपको display setting में आने के बाद में lock screen आने के बाद यहां पर notifications on lock screen आप यहां पर don't show notifications at all करेंगे तो आपको जो जो एप से notifications आते हैं यहां पर इस तरह से आपको बता देगा उसके बाद यहां पर है और add text on lock screen यहां पर आप जो भी नाम लिखकर डालेंगे वह नाम आपका lock screen पर बता देगा तो जो लिए इसके बाद यहां पर है और double click on the lock screen इसको on करेंगे तो अब मानलों आप home screen प हो जाता है दोस्तों आपको कोई भी चीज कोई भी ब्रैंड हो आप मेरे चैनल के जरीए प्रमोट करना जाते हैं तो इस नंबर पर आप sponsorship के लिए WhatsApp कर सकते हैं या तो आप call भी कर सकते हैं अगली फीचर की बात करने के लिए और आना है आपको setting में और आपके हम पर आना है तो automatic screen on हो जाता है ब्याक आने के बाद यहां पर है वेक screen for notifications इसको on करेंगे अब मौल आप लॉग करके रहे कि इस तरह से phone को तो कोई भी एप से आपको notifications आते हैं तो इस तरह से screen on हो जाता है अगली फीचर की बात करने के इस phone पर click करके हम पर three dot पर click करके settings में आना है और हम पर दूसरों display options आपको इस setting में आना है चुछ तिम पर आप click करके इसको dark कर सकते हैं light भी कर सकते हैं आप में पर dark करेंगे तो बाकि सब कुछ तो light mode है लेकिन फोन वाला application इतना ही dark mode में convert हो जाता है एक step back आने के बाद आपके हम पर दिखता कि दूसरों blockade numbers आपको इस setting में save ने है तो चले इसकी बाद इसको off करके हम पर add a number पर आप click करके हम पर जो भी number dial करके इस तरह से block पर click करेंगे वह number blacklist में पढ़ जाता है वह आपसे निकालने के लिए इस तरह से करके इसको निकाल भी सकते हैं और चले back आने के बाद आपके हम पर caller add and spam मिलता है इन दोनों settings को on करना आपको जो भी call आते हैं वह verify होकर आएंगे और आपको spam call आता है तो बता चलेगा अगली feature की बात करने के लिए आपके हम पर आना है notification पैनल में आपके हम पर रिखता है इस पर आप click करके screen recording कर सकते हैं आप record audio यह रखना चाहिए रख सकते हैं हम पर device मतलब mic extra लग करके stop कर सकते हैं screen recording को अगली feature की बात करने के लिए इसी notification प्यानल में आने के बाद एक pencil लिखता है हम पर आप इस पर click करके हम पर इसको ले सकते हैं hotspot वागर आपको उपर तो चले हम पर ले सकता हूं इसको उपर और wifi calling यह भी लेता हूं उपर और data saver है और scale of focus mode है यह आपकी आराम सी नीन होगी दूसों इसके बाद इसी notification प्यानल में आएंगे हम पर आपको दिखता है focus mode हम पर आप आकर यहां से आप कोई भी applications के notifications थोड़ी दिरकले ब्लॉग करना चाहें तो आप हम पर कर सकते हैं example हैं यहां पर कर ले तो मैं Facebook को मैंने select कर लिया है turn on करूं होगा तो Facebook से कोई भी हमको notifications भी नहीं आएंगे हम पर और Facebook में open करूंगा तो open भी नहीं होगा यह देख लीजिए अभी यहां पर मैं इसको offer होगा focus mode को तो Facebook से हमको notifications भी आएंगे भी और Facebook open भी होगा अगले फीचर की बात करने लिए आपके आना अभी setting में और आपके हम प आप से हमको notification आया था क्या कि हमने clear किया है देख सकते हैं ब्याक आने के बाद हम पर आपके हम पर आना है और नीचे हम पर दिखता होगा तो और हैट silent notifications in status bar आप इसको आन करेंगे तो जो अप्लेकेशन के notifications के लिए करने के बाद क्लियर होते हैं उनको कहते हैं silent notifications उन एप्लेकेशन के आइकन से यहाँ पर आपको ऊपर status bar में नहीं बताएंगे इस setting को आन करने के बाद में और यहाँ पर दोस्तों नीचे आने के बाद मे इस setting में notification.on app icon इसको आन करेंगे तो अब मालो आपको कोई भी app से notification आता है तो उस app के ऊपर एक dot बताएगा वो dot को देखकर आप पहचान सकते हैं इस app से notification आया है बोलकर इस तरह से setting में आने के बाद आपके हम पर आना है apps and notifications उसके बाद हम पर see all apps पर हम क्लिक करेंगे तो स तो हमको Chrome से कोई भी notification से ही नहीं आएंगे आपर ब्लॉक कर सकते हैं अगली feature की बात करने के लिए आते हैं दोस्तों और setting में और आपके हम पर रिता है apps and notifications आपको इस setting में आना है और यहां पर screen time today मतलब यहां पर screen time में आना है यहां पर आज सुबा से लेकर अभी तक आपन on कर सकते हैं Wi-Fi से आप वीडियो कॉलिंग कर सकते हैं यह हो गया उसके बात में आपके हम पर मिलता है अभी do not desktop इसको on करेंगे तो आपको call message कुछ भी आता है तो आपको पता ही नहीं चलेगा क्यूंकि आपका phone vibrate भी नहीं होगा और ringtone भी नहीं बजाएगा आप meeting में वग भी होगा बैक आते हैं इसी sound setting में नीचे आते हैं और यहां बारे जो सारे sound साना सब को off करना है सब को off करेंगे तो आपके phone की battery backup ज्यादा देगी कैसे आपको मैं बताओंगा आप इन सारे settings को on करेंगे तो डेल पर डेल करते ब्लॉक करने के बाद अन्लॉक करने के बाद ब operation को on कर सकते हैं अगर मैं को तो इसको भी off कर लाना देशन क्यूंकि hybrid machine बार बर on होगी बटन पर क्लिक करने बद तो भी battery थोड़ा ज्यादा consume होती है अगले feature की बात करने के लिए आना दिसो और आपको setting में और आना है इस तरह से नीचे हां पर smart controls में आपको आना है और हां मालो आपको call आता है तो जैसे कान के पास लेकर जाते हैं आप phone को तो automatic call issue हो जाता है उसके बाद यहां पर easy bell इसको भी on कर सकते हैं अब इसको भी use कर लेना अब मालो आपको call आता है तो आप फिलिप करेंगे phone को तो ringtone बजना बंद हो जागा लेकिन call तो आता ही रहेगा औ और उसके बाद आते हैं दस्तों और ब्याग आप कहाँ पर मिलता है pocket mode यह कमाल का feature है यहां पर इसको on करेंगे touch disable को on कर लेंगे अब मालो आपको call आता है आप जेब में रहें पोन को तो कभी कभी क्या होता दस्तों automatic touch होकर या तो call receive होता है या तो cut जाता है यह problem आपके सा जालते हैं तो work करेगा अगली feature की बात करने के लिए long tap करना है home screen पर home setting में आना है यहां पर add app icon to home screen इसको on करेंगे आप कोई भी नया application डाउनलोड कर लेते हैं तो यहां पर सारे application में तो आ जागा वह लेकिन यहां पर home screen पर आना चाहिए तो इसको on कर लेना अगली feature की बा home screen भी आपका rotate होगा अगली feature की बात करने के लिए long tap करते हैं home screen पर home setting में आते हैं pull down action इस setting में आएंगे आप हम पर करेंगे do nothing तो आप इस तरह से नीचे लेकर आएंगे उंगली तो उपर से notification पैनल भी नहीं आएगा खुछ भी नहीं आएगा आएगा अगली feature की बात करने आपके हम पर आना है setting में और आना है नीचे इस तरह से हम पर security आपको इस setting में आना है find my device हम पर यह off है तो इसको on कर लेना है on करेंगे तो आपका phone घुम जाता है तो आप बड़े आराम से track कर पाएंगे अपने smartphone को back आने के बाद हम पर आप screen lock पर click करके pattern pin password जो रखना चाह है इसके बाद है हम पर इसी में आप आकर face lock को भी हां से set कर सकते है pattern pin password जो रखना चाहिए रखकर आप face को scan करेंगे तो face lock set हो जाता है दोस्तों अगली feature की बात करने के लिए आते हैं और इस तरह से नीचे हम पर आपको आना है भी battery setting में आना है और यहां पर है ultra battery saving को भी use क पर सकते हैं इसके अलवा battery percentage को भी on कर सकते हैं battery percentage देखने के लिए नीचे आकर last full charge मतलब आपने full charge कप किया था last बार यह भी आप देख सकते हैं इसके अलवा battery के regarding आपके हम पर कुछ settings यह देख सकते हैं ब्याग आते हैं एक step आपके हम पर रिखता होगा digital well being आप उस setting में आ पर यह देख लेना दोसों और यह सारे settings आप यह यूज कर सकते हैं ब्याक आते हैं आपके हम पर आना है भी system setting में आने के बाद यहां पर दोसों date and time यह 24 hour format होता है इसको off करेंगे तो टोल हर्स में आपको timing बताएगा जो आपको समाझ में आता है एक step आने के बाद और यहा आपको इस setting में आना है हाँ पर system navigation आपको इस setting में आकर जच्टर navigation पर किलिक कर देना buttons हैड हो जाएगे ब्याक बटन हो में ब्याक आपको ब्याक आना तो इस सेट से आ सकते हैं और इस से भी आप ब्याक आ सकते हैं हो मैं बताऊंगा आपको ओपन करना है Chrome को ओपन करके आप आप के हम पर search करना है ring ring apk example यहां पर यह रहा ring और ring apk मैंने search करके आपको इस application को download कर लेना फिलहाल इसमें internet नहीं है मैंने दूसरे phone से इसको transfer कर लिया है आप इस application को download करेंगे तो आपको open करना है open करके सारे permissions देना है यह off रहत है यह on कर लेना है permissions देके on करने के बाद यह यहां पर पहले से by default तो कुछ इस तरह से होता है segment color होता है आपको भी example यह yellow color set करना तो yellow color पर click करना है यहां पर code है copy करना है yellow color का copy करके इस पर click करके वह ही code को यहां पर paste कर देना है यह रहा मैंने paste कर दिया paste कर दिया ok पर click कर दिया वापस segment color पर click करके single को set करना है इस पर click क पर क्लिक करके हैं पर yellow color को set कर लेना इस तरह से यह set हो जाता है अगली फीचर की बात करने के लिए आना है आना है दोसों आपको और setting में एकदम नीचे आना है और आना है इस तरह से नीचे यहां पर देख सकते हैं remote animation इसको on करेंगे आप ब्याग आते हैं open करते हैं तो कितना fast open आता है कितना fast close आता है आपका smartphone यह देख सकते हैं एक पर इस setting को off करके पर मैं बताऊंगा यह देख सकते हैं अगली फीचर की बात करने के लिए और आएंगे और setting में और एकदम नीचे आकर accessibility setting में आएंगे और आना है इस तरह से नीचे यहां पर देख सकते हैं color correction यहां और large mouse pointer आप mouse का जो point आता है वो यूज़ करते हैं नीचे आने के बाद और आपके हम पर दिखता है दूसों चलिए power button and call इसको on करेंगे तो अब मालौ आप call पर बात कर रहे हैं आपको call करना है तो power button की उपर एक बार click कर देना call cut हो जाता है उसके बाद नीचे आने के हाई कर सकते हैं contrast में ला सकते हैं इसको on करके और यहांपर mono audio is setting को on करके mono audio को भी use कर सकते हैं दोसों इसके बाद आपके हम पर आना है भी accessibility menu चान करेंगे अब यहांपर देख लिजे अभी आपको क्या करना है दो फिंगर से उपर ले कर जाना इस सरह से उपर ले कर जाएंगे तो इतने सारे features निकल कराते हैं यहां पर accessible setting है यहां से power off कर सकते हैं volume आप कर सकते हैं recent apps को भी open कर सकते हैं इसके अलावा है हां पर है दूस्टों और ने बता दिया 60 से ज़्यादा tips and tricks hidden features आपको कौनसे फीचर अच्छा लगा नीचो कमें जरूर लिख कर बता देना इसी तरह के और भी स्मार्टफोन के लेटेश्ट स्मार्टफोन के आने वाले स्मार्टफोन के इसी तरह की वीडियोस देखने लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल एकोन पर प्रस करके रख लेना